नमस्कार बच्चों, welcome to physics Wallah। स्वागत है आपका आपकी प्यारी सी सीरीज में that is mind map. और आज हम MECHANICAL PROPERTIES OF FLUID का कंप्लीट लेक्चर देखने वाले हैं इस सीरीज में। तो स्टार्ट करते हैं बेटा इसके सबसे इंपॉर्टेंट चीज से, that start with the density. Density क्या होती है बेटा? हम लोग जा, जानते हैं कि डेंसिटी जो होता है that is denoted by rho, और ये मास अपॉन वॉल्यूम होता है। क्लियर है? मतलब हमारे गिवन मास ने कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई करा है उसको हम क्या बोलते हैं बेटा? डेंसिटी कहते हैं। इसकी जो यूनिट होती है that is KG per metre square, metre cube, क्योंकि वॉल्यूम है। और यहीं पे अगर बेटा इसकी डायमेंशन देखेंगे तो एम एल माइनस थ्री हो जाएगा। क्लियर है? इसी को बेटा चाहे तो हम लोग सीजीएस सिस्टम में भी कह सकते हैं, जहां पे ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर क्यूब भी लिख सकते हैं। यहीं पे अगर बेटा मिक्सिंग ऑफ टू लिक्विड की बात की जाए, जहां पे हम दो लिक्विड की मिक्सिंग कर देते हैं और फिर इनकी इक्विवेलेंट डेंसिटी देखते हैं। मान लीजिए एक लिक्विड वन और लिक्विड टू दिया गया है, इन दोनों की अगर हम लोग मिक्सिंग कर देंगे तो रिजल्टेंट डेंसिटी जो आएगी that is total mass upon total volume के बराबर होती है, तो M one plus M two upon V one plus V two के बराबर होगी। और यहीं पे एक हमारा बड़ा स्पेशल सा केस बन जाएगा, अगर हमारे मासेस सेम हैं, अगर दोनों एम वन और एम टू अगर इक्वल हैं, तो हमारा डेंसिटी ऑफ द मिक्सचर हो जाएगा two rho one into rho two upon rho one plus rho two के बराबर। और यहीं अगर हम दोनों का वॉल्यूम अगर बराबर है दोनों लिक्विड का, तो ये हो जाएगा rho one plus rho two divided by two के बराबर। काफी इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, याद रखने लायक है। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं। उसके बाद बेटा जैसे ही हम लोग डेंसिटी समझ लेते हैं, उसके बाद आते हैं हम कहां पे, रिलेटिव डेंसिटी पे। रिलेटिव क्या है बेटा? जब भी हम किसी चीज की डेंसिटी हम कंपेयर करते हैं विद रिस्पेक्ट टू वाटर, तो उसे हम रिलेटिव डेंसिटी कहते हैं। Density of the substance divided by और in the ratio of density of the water at four degree centigrade. यहां पे स्पेसिफाई करना जरूरी है टेम्परेचर, बिकॉज वी नो कि वाटर का बेटा एनामोलस बिहेवियर रहता है, टेम्परेचर चेंज करने पे वाटर की डेंसिटी चेंज होती है। तो यहाँ पे इसकी मैक्सिमम डेंसिटी या मिनिमम वॉल्यूम की बात की जाए दैट इज एट फोर डिग्री, यहाँ पे इसलिए स्पेसिफाई किया गया है डेंसिटी हमें चार डिग्री वाली ही लेनी है। यहाँ पे अगर डेंसिटी ऑफ वाटर की बात की जाए तो बेटा डेंसिटी ऑफ द वाटर अगर हमें एमकेएस सिस्टम बोला गया है तो केजी पर मीटर क्यूब होगी, अदरवाइज सीजीएस सिस्टम में वन ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब होगी। रिलेटिव डेंसिटी को कई जगह स्पेसिफिक ग्रेविटी करके भी एग्जामिनर दे सकता है आपको कंफ्यूज करने के लिए।
यहीं पे आ जाए तो वेट डेंसिटी की बात करते हैं तो वेट डेंसिटी क्या हो जाएगा बेटा? Rho W that is weight of the substance upon volume of the substance के बराबर। तो यहाँ पे बेटा चेंज भी कर सकते हो क्योंकि वेट को आप क्या लिख सकते हो? M G divided by volume V और आप वॉल्यूम मास को क्या लिख सकते हो बेटा? Density into volume into G divided by V. तो वी से वी कैंसिल आउट हो जाएगा तो ये एक्चुअली रो जी के बराबर आ जाता है। तो डायरेक्ट हम रिजल्ट भी इसको याद कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे ही बेटा हमारी डेंसिटी की कहानी खत्म हो जाती है तो हमारी एक नई और बहुत इंपॉर्टेंट कहानी शुरू होती है प्रेशर की। प्रेशर क्या रहता है? That is F perpendicular upon area. तो बेटा हमारा प्रेशर, हमें फोर्स वही लेनी है जो हमारे क्रॉस सेक्शनल एरिया के परपेंडिकुलर होगी। तो ये हो जाएगा एफ परपेंडिकुलर ए, और ये कैसी क्वांटिटी है बेटा? एक स्केलर क्वांटिटी है। यूनिट ऑफ प्रेशर में बड़ा कंफ्यूजन होता है बेटा। तो 1 ATM that is 1 atmospheric pressure, 1 ATM किसके बराबर होता है बेटा? अगर न्यूटन पर मीटर में देखेंगे तो 10 टू द पावर 5 रहती है। वैसे तो इसकी एग्जैक्ट वैल्यू 1.01 इंटू ten to the power 5 रहती है, क्योंकि आगे क्वांटिटी 1 लगी हुई है तो उसे हम रिप्लेस करके 10 टू द पावर 5 अपने कैलकुलेशन के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। वहीं पे अगर बात की जाए तो न्यूटन पर मीटर को बेटा मैं पास्कल भी कहता हूं, तो 10 टू द पावर 5 पास्कल के बराबर है। इसी को बेटा बैरोमीटर के टर्म्स में जब हम इसे चेंज करेंगे तो एमएम में अगर देखेंगे तो ये 760 एमएम ऑफ एचजी हो जाएगा। वहीं अगर इसी प्रेशर को हम लोग सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं तो this is 76 centimetre of Hg, और आप इसी को बेटा 1 बार भी बोल सकते हैं, that is also a unit of pressure. यहीं पे एक और बहुत इंपॉर्टेंट प्रेशर की यूनिट रहती है, दैट इज टॉर। तो यहां पे बेटा इसको 760 टॉर के बराबर भी हम लोग बोल सकते हैं। यहीं पे बेटा अगर इसकी डायमेंशन की बात की जाए तो फोर्स अपॉन एरिया है, तो इसकी डायमेंशन हो जाती है M L minus one T minus two के बराबर। हाइड्रोस्टैटिक लॉ बेटा एक काफी इंपॉर्टेंट है, जहां पे वो हम ये कहते हैं कि सेम हाइट पे, सेम हाइट पे हमारा प्रेशर जो रहता है वो एग्जैक्टली सेम रहता है, जो कि shape and size of the object पे डिपेंड नहीं करता है। फॉर एग्जांपल यहां पे हमारे पास डिफरेंट शेप है, अगर हाइट जहां तक पानी फिल्ड है बेटा वो अगर सबकी सेम है तो उन सबका प्रेशर भी क्या रहेगा, सेम रहेगा। वहीं अगर मैं बात करूं बेटा pressure at the bottom of the surface, तो यहां पे बेटा अभी मैंने जो कंसीडर किया है केस वो जनरली सिर्फ एच हाइट का लिया है, अभी मैंने एटमॉस्फेरिक प्रेशर को कंसिडर नहीं किया है। इसकी बाद वाली स्लाइड में मैंने एटमॉस्फेरिक प्रेशर कब कंसिडर करना है, कब कंसिडर नहीं करना है, इन दोनों के बारे में बखूबी मैंने बताया है। अभी आप यहां पे ध्यान दीजिए बेटा कि प्रेशर एट द बॉटम की बात की जाए तो प्रेशर जो होता है that is equals to rho G H के बराबर, where rho is the density of the liquid. Rho किसके बराबर है sir? Density of the liquid के बराबर है। एच जहां पे हमारा जितनी हाइट तक हमारा लिक्विड फिल्ड है, और जी क्या आ जाएगा बेटा हमारी ग्रेविटी। अभी मैंने सिर्फ इतने पार्ट की वजह से इस पॉइंट पे प्रेशर बताया है। अब यहीं पे हमारे दो केसेस अलग-अलग बन जाते हैं। वो केसेस बताते हैं हमारे कि हमें कब एटमॉस्फेरिक प्रेशर लेना है और कब हमें एटमॉस्फेरिक प्रेशर नहीं लेना है। दैट मींस जब भी हमारा ढक्कन की बात हो रही होगी, अगर किसी कंटेनर के ऊपर ढक्कन अगर लगा हुआ होगा तो हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर को कंसिडर नहीं करते हैं। हमारा प्रेशर जो रहता है वो कंटेनर की हाइट के बराबर हो जाता है, that is rho G H. और वहीं अगर हमें एग्जामिनर ने ये बोल दिया है कि नहीं हमारा जो कंटेनर है वो ओपन है, किसी भी प्रकार का लिड या ढक्कन नहीं लगा हुआ है, that means we have to consider the atmospheric pressure, जिसे हम पी नोट से डिनोट करते हैं, that is equal to one ATM के बराबर। तो यहाँ पे बेटा अगर लिड हमारी ओपन है तो पी नॉट को कंसिडर करेंगे, plus height of the liquid is known as rho G H के बराबर हो जाती है। इसी बेटा एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर करने के लिए सबसे पहले जो हमने यूज करी थी, जो अरेंजमेंट यूज करा था, that is known as barometer. Barometer में हमने क्या किया था बेटा कि हमने एक लिक्विड को फिल किया था, जहां पे हमने एक ट्यूब को उल्टा करके उस लिक्विड के अंदर डाल दिया था, जहां पे हमने देखा कि लिक्विड के अंदर, आ, उस ट्यूब के अंदर लिक्विड हमारा कुछ हाइट तक चला गया था। अगर हम वाटर की बात करेंगे तो वाटर के लिए क्योंकि उसकी बेटा डेंसिटी काफी ज्यादा कम थी, तो इस कारण, इस कारण जो height of the liquid fill था that is up to 10 metre, 10 metre तक फिल हो गया था। तो बेटा हम लोग जो लिक्विड सब्सटेंस बैरोमीटर में यूज करते हैं, अगर वाटर यूज कर रहे हैं तो उसकी ट्यूब की लेंथ 10 मीटर हो जाती है। That is very difficult to handle, very difficult to manage. 10 metre बहुत होता है, लगभग लगभग आप ये मान लो कि एक कमरे की हाइट 3 मीटर के बराबर होती है, तो 10 मीटर की हाइट मतलब 3 माले के बराबर हो जाएगी। तो इतनी लंबी ग्लास की ट्यूब मैनेज करना, मैन्युफैक्चरिंग करना इज वेरी डिफिकल्ट। वहीं जब मैंने, वहीं जब मैंने मरकरी को यूज किया बेटा एच जी, जिसकी जो डेंसिटी रहती है दैट इज 13600 के बराबर रहती है, तो जो हाइट मेरी आई दैट इज 76 सेंटीमीटर के बराबर, जो कि ज्यादा नहीं थी, जो कि ज्यादा नहीं थी। तो बेटा मैं बैरोमीटर के केस में जो हाइट यूज करता हूं या जो लिक्विड यूज करता हूं दैट इज यूज्ड मरकरी। कोई पीछे कि यार हम लोग वाटर क्यों नहीं यूज करते हैं, तो आप बड़े आराम से कह सकते हैं कि क्योंकि उसकी डेंसिटी क्या है, कम है, उस वजह से जो लेंथ ऑफ द ट्यूब लेनी होगी वो बहुत ज्यादा लेनी होगी, इसी वजह से हम लोग वाटर को इस्तेमाल नहीं करते हैं।
एक और बेटा बहुत ही बढ़िया मैकेनिकल इंस्ट्रूमेंट है, that is known as manometer. ये बेटा बहुत खूबसूरत डिवाइस है। आजकल हमारे पास इतनी बड़ी बड़ी इलेक्ट्रॉनिक और इतनी खतरनाक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस आ गई हैं कि इनकी हम इंपॉर्टेंस भूल गए हैं। Otherwise these are the basic devices जहां से हम लोगों ने ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस बनाए। ये प्योर मैकेनिकल डिवाइसेस हैं। जैसे ये देखिए आप, उस टाइम पे अगर आप देखोगे किसी गैस का प्रेशर को मेजर करना कितना डिफिकल्ट टास्क होता रहता होगा। यहां पे हम क्या कहते हैं बेटा, एक क्लोज चैम्बर के अंदर हम अपने गैस को फिल्ड कर लेते हैं। ये हमारा क्या करते हैं बेटा, ये हमारा सेपरेटर रहता है, ठीक है, इसको हम बीच में लगा देते हैं और यहाँ पे हम एक और कोई लिक्विड अपना फिल कर देते हैं। जब हम इस चीज को रिमूव कर देते हैं तो बेटा ये प्रेशर क्या करता है, ये लिक्विड आगे तक आ जाता है। फॉर एग्जांपल आप ये मान लीजिए कि ये लिक्विड इसे रिमूव करने के बाद, इसे रिमूव करने के बाद, इसे रिमूव करने के बाद ये सेम लिक्विड, क्योंकि आप रिमूव कर दोगे, स्टॉपर को हटा दोगे तो लिक्विड ज्यादा हाइट तक आ जाएगा। हाँ सर, क्योंकि इसकी डेंसिटी ज्यादा रहती है और इसका कम रहती है और प्रेशर भी ज्यादा है, तो ये इसको क्या करता है बेटा, फोर्स करता है। तो जिस हाइट पे, जिस लेंथ पे आकर के ये रुक जाते हैं बेटा, उन दोनों पॉइंट के प्रेशर को हम क्या कर लेते हैं, कंपेयर कर लेते हैं। उससे हमें इनसाइड प्रेशर जो है, गैस प्रेशर, वो हमें पता चल जाता है। तो ये हमारा क्या है बेटा, मैनोमीटर। इसके ऊपर काफी सवाल आते हैं यूट्यूब के ऊपर, तो वो आप जरूर अच्छे से पढ़ के जाएं। नेक्स्ट बेटा जैसे ही हम चलते हैं आगे तो एक इंपॉर्टेंट चीज आती है, that is known as average pressure on the container of the wall, और वो भी साइड ऑफ द वॉल की बात करता है। फॉर एग्जाम्पल आपने एक एक्वेरियम को देखा होगा, अगर एक्वेरियम के अंदर मैं पानी डाल दूं तो मेरा जो एक्वेरियम का ग्लास है वो कितना प्रेशर झेल सकता है, उसका फॉर्मूला यहां से आता है, that is known as average pressure on the container. इसमें भी बेटा एवरेज प्रेशर जो आपके लिए जानी इंपॉर्टेंट है, that is known as P average is equals to P maximum plus minimum divided by two. यहां पे फिर से हमारे दो केसेस बन जाते हैं, जहां पे हम मैक्सिमम प्रेशर जो कह रहे हैं वो एक्चुअल में हम कह रहे हैं बेटा इसकी हाइट को, ये जो नीचे आने वाला है, this height is known as, इस प्रेशर को सिर्फ वाटर की वजह से जो प्रेशर आ रहा है जिसको हम पी मैक्स बोल रहे हैं, वो एक्चुअल में रो जी एच के बराबर है, जहां पे एच हम क्या ले रहे हैं बेटा, हाइट ऑफ द कंटेनर ले रहे हैं। अगर हमारी लिड क्लोज हो जाएगी, दैट मींस हमारे ऊपर के एटमॉस्फेयर से कोई कांटेक्ट नहीं है, तो अगर एटमॉस्फेयर से हमारा कांटेक्ट नहीं होगा तो वो प्रेशर कितना हो जाएगा सर, वो तो जीरो हो जाएगा। मतलब मिनिमम जो हम कंसिडर कर रहे हैं वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर को कंसिडर कर रहे हैं। अगर लिड क्लोज है तो बाहर से कोई कांटेक्ट नहीं है तो पी मिनिमम की वैल्यू हो जाएगी जीरो, तो मेरा जो पी एवरेज प्रेशर आएगा वो P maximum divided by two, that is equal to rho G H divided by two.
वहीं अगर मैं कहूं कि हमारा लिड जो है वो ओपन है, इसका जो ऊपर वाला कंटेनर है उसको मैंने ओपन कर दिया, तो अब वो पी मिनिमम जो रहेगा that is equals to atmospheric pressure, P maximum तो इसी के बराबर रहेगा, तो P maximum plus P minimum divided by two, जहां पे बेटा P maximum is equals to rho g H और पी मिनिमम की वैल्यू जो है वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर आ जाएगी, दैट इज पी नॉट के बराबर। मेरे ख्याल से इतना क्लियर है, बस इसमें रिजल्ट जानना इंपॉर्टेंट रहता है बेटा, कई बार सिर्फ रिजल्ट ही पूछा जाता है। अगले पार्ट में जहां पे आते हैं that is related to acceleration. हम लोग स्टार्टिंग से ही जानते हुए आए हैं कि जब हमारे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू जी के बराबर होती है तो सिर्फ और सिर्फ उस इंस्टेंट पे हम लोग जी लिखते हैं, अदरवाइज जब हमारा एक एक्सेलरेशन इन्वॉल्व हो जाता है तो उसे हम जी इफेक्टिव से डिनोट करते हैं। तो यहां पे अगर मैं डायरेक्शन अपवर्ड लूंगा कि ये पूरा का पूरा कंटेनर मैं ऊपर की तरफ ले जा रहा हूं, अभी बेटा मैंने यही माना है कि ये पूरा कंप्लीटली क्लोज्ड है, कोई वाटर इसमें से नहीं गिर सकता है, तो वहां पे बेटा जो रो जी एच का फॉर्मूला लगाऊंगा वहां पे जी मेरा जी इफेक्टिव से रिप्लेस हो जाएगा। अब रिजल्ट मेरा डिपेंड करेगा कि मेरा ये कंटेनर ओपन दिया गया है तो मैं एटमॉस्फेरिक को कंसिडर करूंगा, अगर क्लोज दिया गया है तो सिर्फ मैं रो जी एच लिखूंगा। सेम उसी तरीके से अगर मैं नीचे जा रहा हूं तो जी मेरा रिप्लेस हो जाएगा that is equal to G minus A. यहाँ पे थर्ड और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट केस बनता है जहां से क्वेश्चन आने की संभावना बहुत ज्यादा होती है, that is the case of sideways, कि अब मैं ऊपर और नीचे नहीं ले जा रहा हूं, अब बल्कि मैं साइड में ले जा रहा हूं। जब मैं साइड में ले जा रहा हूं बेटा तब मेरी जी इफेक्टिव की वैल्यू सेम रिजल्टेंट के बराबर होती है, that is under root of G square plus A square के बराबर, क्योंकि जी की वैल्यू आपकी नीचे लगने वाली है और अगर एक्सेलरेशन यहाँ पे तो इसके ऊपर ए का जो इफेक्ट है वो यहाँ आने वाला है, तो दोनों बेटा वेक्टर क्वांटिटी है तो उनका resultant A square plus G square के बराबर ही आएगा। यहाँ पे बेटा एक एंगल थीटा और बनता है जो जानना बहुत ज्यादा जरूरी है कि हमारे हॉरिजॉन्टल सरफेस से हमारा जो वाटर इंक्लाइंड हो चुका है वो कितना एंगल बना रहा है, that is equals to tan theta is equals to A by G के बराबर है। तो हमारे लिए इस केस में यहाँ पे ये वाला सवाल बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। नेक्स्ट हम बेटा आगे चलते हैं। अब इसी एक्सेलरेशन का अगर इफेक्ट देखें हमारे कंटेनर के अंदर, तो बेटा जिस डायरेक्शन में हम एक्सेलरेट करते हैं उसकी अपोजिट डायरेक्शन में हमारा प्रेशर बढ़ जाता है। अगर एक्सेलरेशन नहीं होता तो pressure at A and pressure at B zero बराबर रहते, पर क्योंकि अकॉर्डिंग टू हाइड्रोस्टैटिक लॉ, पर अगर मैं इसको आगे मूव कर रहा हूं तो जो इसकी अपोजिट डायरेक्शन में जितना मैं दूर जाता जाऊंगा उतना मेरा प्रेशर बढ़ता जाएगा। तो मैंने प्रेशर एट बी लिखा है, प्रेशर एट ए के बराबर तो होगा ही होगा, but due to this acceleration मेरा जो प्रेशर रहेगा वो रो ए एल टाइम्स बढ़ जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, याद रखना, कई बार आया हुआ है।
इसके बाद आ जाता है बेटा पास्कल लॉ। पास्कल लॉ बड़ी भारी चीज है और पास्कल लॉ के बदल बदौलत ही बड़ी भारी भारी चीजें चलाई जा रही हैं और काम की जा रही हैं। कैसे सर? मैंने कहा देखो पास्कल लॉ ये कहता है बेटा the pressure exerted is uniformly distributed. हम किसी भी बेटा क्लोज कंटेनर के अंदर कोई लिक्विड अगर भर देते हैं, उसके ऊपर अगर एक साइड से प्रेशर लगा रहे हैं तो उसका जो प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन रहता है वो बड़े ही यूनिफॉर्म तरीके से इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। इसी की, इसी प्रिंसिपल के बेसिस पे हम लोगों ने बेटा फोर्स मैग्निफिकेशन का इस्तेमाल किया है, जहां पे हम बहुत ही कम फोर्स लगा करके रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड जो रहता है फोर्स का वो बहुत ज्यादा हमें मिल जाता है। कैसे, वो आप यहां पे देख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहां पे बेटा मैंने एक चैम्बर बनाया हुआ है जो कि एक कंप्लीटली क्लोज चैम्बर है। एक जगह पे एरिया ए वन है और वहां पे मैंने फोर्स एफ वन एक्सर्ट करी है, और यहां पे एरिया ए टू है जहां पे मैं देख सकता हूं कि ए टू जो है that is much greater than A one. इस वजह से यहां पे बेटा जो एफ वन अप्लाई करता हूं और जो मुझे एफ टू मिलता है तो एफ टू कई गुना ज्यादा मिलता है किससे बेटा, एफ वन से। यहां पे बेटा ये रिलेशनशिप आप जरूर याद रखना कि F one upon F two is equals to A one upon A two. Usually बेटा हम जो एरिया कंसिडर करते हैं that is consider to be a circular. तो अगर सर्कल का एरिया देखेंगे तो पाई आर स्क्वायर होगा, पाई कांस्टेंट है तो उसका रिलेशनशिप हम आर के साथ भी देख सकते हैं, तो R one square upon R two square के बराबर होगा। अगर कोई हमसे इसमें पूछेगा कि फोर्स हमारी कितनी गुना बढ़ गई या मैग्नीफाई हो गई, तो उसका एक बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप है जहां पे लिखा है हमने F two equals to F one A one upon A two के बराबर है। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे चलते हैं। आगे बेटा फोर्स ऑफ बॉयंसी आता है जो हमें हमारे महान आ, वैसे मिनिस्टर ऑफ वाइस कहा जाता है इनको, आ, क्योंकि ये उस टाइम पे महाराजा के यहाँ मिनिस्टर थे आर्किमिडीज, उन्होंने हमें कॉन्सेप्ट ऑफ बॉयंसी दिया था। हमारे लिए भी एक बहुत बड़ा यूरेका मूवमेंट था। तो वहां से बॉयंसी की बात की जाए तो बेटा फोर्स ऑफ बॉयंसी जो रहती है that is equals to density of the liquid volume of the submerged part into G के बराबर होता है। यहां पे हमें कुछ भी लेना देना नहीं होता है किससे sir, density of the body से, हमें सिर्फ मतलब है डेंसिटी ऑफ द लिक्विड से। ओके सर, वैसे ही हम बेटा देखें कि हम अगर हमारी बॉडी या हम पानी के अंदर चले जाते हैं तो हम बड़ा लाइट फील करते हैं, बिकॉज क्योंकि हमारे एमजी की एक अपोजिट फोर्स लगती है that is known as force of buoyancy. अगर इसी के कंपैरिजन मैं वेट के साथ करूंगा तो बेटा अगर मैं पानी के अंदर हूं तो उस वेट को मैं अपेरेंट वेट बोल रहा हूं, that is equals to MG minus force of buoyancy. और नीचे अगर मैं देखूं कि एमजी को क्या मैं ट्रू, ट्रू वेट बोल सकता हूं या नहीं बोल सकता हूं, बिल्कुल बोल सकता हूं। तो मैं बेटा W apparent is equals to W two minus force of buoyancy. तो फोर्स ऑफ बॉयंसी क्या आ जाएगा बेटा, true weight minus apparent weight आ जाएगा।
इसी की मदद से बेटा मैं रिलेटिव डेंसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट और relative density of the liquid को डिफाइन करना चाहूंगा, जहां पे relative density of the object is true weight upon true weight minus apparent weight होता है, और relative density of the liquid जो होता है that is true weight minus W मतलब apparent weight in some liquid divided by true weight minus apparent weight in some water के बराबर होता है। इससे बेटा कई बड़े-बड़े और अच्छे-अच्छे न्यूमेरिकल्स को सॉल्व किया जाता है। अगर आपका कोई सवाल आएगा तो यहां से आप ये मान लीजिए कि बॉयंसी से आने के चांसेस उसके लगभग लगभग 50% है। काफी इंपॉर्टेंट है, यहां से वैरायटी बहुत ज्यादा बनती है इसकी। नेक्स्ट बेटा अपन चलते हैं। यहीं पे अगर मुझे समझना है कि कौन सी बॉडी तैर सकती, कौन सी बॉडी फ्लोट कर सकती है और कौन सी बॉडी सिंक हो जाएगी, तो एक मेरा रिलेशनशिप आता है बेटा, जहां पे मैं बताता हूं W apparent is equals to W true one minus density of the liquid upon density of the body. अगर बेटा डेंसिटी ऑफ द लिक्विड ज्यादा है डेंसिटी ऑफ द बॉडी से तो वो बॉडी फ्लोट करेगी। अगर डेंसिटी ऑफ द बॉडी ज्यादा है डेंसिटी ऑफ द लिक्विड से तो वो सिंक करेगी। अगर एक केस अगर मेरा ऐसा बन जाता है जहां पे डेंसिटी ऑफ द लिक्विड अगर बराबर हो जाए डेंसिटी ऑफ द बॉडी, तो सेम कंडीशन बेटा मेरी फ्लोटिंग की कंडीशन बनती है। सर एग्जाम्पल कैसा होगा? फॉर एग्जाम्पल अगर बेटा आप लोगों ने आइस और वाटर को देखा होगा तो आपने नोटिस किया होगा कि आइस जो है वो बिल्कुल नेक टू नेक वाटर के अंदर तैरती है। तो आइस एंड वाटर इन दोनों की बेटा रिलेटेड जो डेंसिटी रहती है लगभग सेम रहती है, इसलिए बेटा इस केस में भी ये फ्लोट करेगा, बट नेक टू नेक, ये बात याद रखना काफी इंपॉर्टेंट है। जी सर, अब बेटा अभी तक हम जो बातें कर रहे थे वो हमारे स्टैटिक fluid की बातें थी। अब हम जो आ जाते हैं वो हम डायनामिक fluid वाले पार्ट में आ जाते हैं। डायनामिक fluid का पहले मतलब समझो। यहाँ पे जो बातें हम करने वाले हैं वो पहली बात तो एक स्टेडी फ्लो की होगी, एक इनकम्प्रेसिबल लिक्विड की होगी, लेमिनार फ्लो मानेंगे, स्ट्रीमलाइन फ्लो मानेंगे। ये जो अजम्पशन हम लेकर के चल रहे हैं वही कंसीडर करके हम डायनामिक की स्टडी कर रहे हैं। इसमें बेटा सबसे पहली और इंपॉर्टेंट इक्वेशन आ जाती है जिसको अपन इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी कहते हैं, जो कि हमारा mass efflux that means mass flow rate के बारे में भी है, जो क्या कहती है बेटा कि जितना मास एंटर करेगा उतना ही मास एग्जिट करेगा। तो A one V one where V is the velocity of that liquid, तो A one V one is equals to A two V two, जहां पे A V equals to constant होता है। नेक्स्ट आ जाती है बेटा हमारी बर्नौलीज थ्योरम, जो किस पे बेस्ड है, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी पे बेस्ड है। इस पे neet सवाल भी पूछ चुका है कि बर्नौलीज थ्योरम किस पे बेस्ड है, तो ये याद रखना एनर्जी कंजर्वेशन, जहां पे हम बताते हैं P plus rho V square divided by two plus rho G H equals to constant, जहां पे P वाला टर्म बेटा हमारा प्रेशर हेड है, रो जी एच हमारा काइनेटिक हेड है, और रो जी एच जो है sorry rho V square by two kinetic head है और रो जी एच हमारा पोटेंशियल हेड है। तो प्रेशर हेड हो गया, काइनेटिक हेड हो गया और पोटेंशियल हेड हो गया। This summation is equals to constant. अब इसी में बेटा एक बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन बन जाती है, अगर मेरे एच की वैल्यू सेम है, अगर मेरे एच जो हाइट है यहाँ पे जो h1 और h2 लिया है अगर वो सेम हो जाए, if h1 is equals to h2, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट केस बना लेता है। यहां पे हम क्या बताते हैं, यहां पे हम ये बताते हैं कि बेटा a1 v1 से हमें ये पता चला, a1 v1 से हमें ये पता चला कि जिसका एरिया ज्यादा होगा उसकी वेलोसिटी कम होगी और जिसका एरिया कम होगा उसकी वेलोसिटी क्या होगी, ज्यादा होगी। हाँ सर। और फिर हम अगर सेम हेड की बात करें तो अगर यहाँ पे बेटा आप देख सकते हैं कि इसका एरिया ज्यादा है वाटर एंटरिंग का, तो वेलोसिटी ज्यादा होगी, पर जिसका एरिया ज्यादा होता है उसका प्रेशर क्या होता है, कम होता है। या फिर हम ये कहें कि जिसकी वेलोसिटी कम होती है उसका प्रेशर क्या होता है, ज्यादा, और जिसकी वेलोसिटी ज्यादा होती है उसका प्रेशर कम होता है। यहां से बेटा कई बहुत बढ़िया एग्जाम्पल और कई बहुत बढ़िया चीजों के पीछे की साइंस समझते हैं, जहां पे हम लोग मैग्नस इफेक्ट पढ़ते हैं, स्विंग ऑफ बॉल पकड़, पढ़ते हैं कि बॉल किस तरीके से स्विंग करती है, उसमें भी इसी का ही रोल है। किसी के घर की छत उड़ गई, उसके पीछे भी यही कारण है। अगर मैं ये जानूं कि भैया एरोप्लेन का जो विंग लिफ्ट करती है, that is also based on this principle. और इसी के बाद हम लोग बेटा इसके पीछे का जो कारण है एक और प्रिंसिपल पढ़ते हैं, जहां पे हम लोग मैग्नस इफेक्ट के बारे में जानते हैं। एटोमाइजर की बात की जाए, मतलब सेंट और स्प्रे की, तो बेटा उसके पीछे भी यही कारण रहता है कि स्प्रे एटोमाइजर किस प्रिंसिपल पे कम काम करता है बेटा, तो आप यही बताएंगे। जैसे ही इसके आगे चलते हैं बेटा तो हम लोग वेंचुरी मीटर के बारे में पढ़ते हैं। वेंचुरी मीटर बेटा एक ऐसी डिवाइस है जो कि मास फ्लो रेट या फ्लो रेट को मेजर करके बताती है, जहां पे बेटा एक हमारा कन्वर्जिंग पार्ट रहता है और एक डाइवर्जिंग पार्ट रहता है। इसका एरिया A1 है, वेलोसिटी V1 है और ये लिक्विड फिल्ड है अप टू हाइट h और ये वाला फिल्ड है अप टू दिस हाइट, तो डिफरेंस इन हाइट मैंने h बोल दिया है। तो बेटा जो फ्लो रेट रहता है that is equal to A1 under root of two G H difference in height upon A one square upon A two square minus one. इसके बाद बेटा हमारी टॉरिसेल्स लॉ आ जाती है, टॉरिसेलीज, जिसे हम वेलोसिटी ऑफ इफ्लक्स से भी पढ़ते हैं कि अगर मेरा कंटेनर है जिसमें h हाइट तक मेरा लिक्विड फिल्ड है और ये टोटल बेटा मैंने कैपिटल H ली है, अगर मुझे वेलोसिटी चाहिए कि वेलोसिटी कितनी होनी चाहिए तो ऊपर से बेटा h हाइट देखता हूं that v equals to root two G H होता है।
और ये लिक्विड को यहाँ से यहाँ तक आने में जो टाइम लगता है उस समय मैं नीचे वाली हाइट को कंपेयर करता हूँ, क्योंकि बेटा हमारा टाइम ऑफ फ्लाइट का फॉर्मूला होता है under root of two H by G. तो एच बेटा ये वाली डिस्टेंस रहती है, तो वो capital H minus small H by G हो जाएगी। और फिर मैं रेंज के बारे में पढ़ता हूँ, और रेंज हमारी होती है velocity into time of flight. उसे सॉल्व करने के बाद बेटा मेरा जो फॉर्मूला आता है that is R equals to two small H capital H minus H. यहाँ पे बेटा रेंज की एक बड़ी स्पेशल कंडीशन बन जाती है कि हमारी ये जो रेंज रहेगी ये मैक्सिमम कब रहेगी, वो तब रहेगी जब मेरे ये जो हाइट की वैल्यू रहेगी वो टोटल हाइट का आधा होगा, that is H is equals to H by two. और मेरी जो रेंज रहेगी वो मेरे हाइट के बराबर होगी, इससे ज्यादा रेंज नहीं हो सकती है। तो ये कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको याद रखनी है। जैसे ही आप ये चीजें सीख जाते हो तो हम बेटा इसकी प्रॉपर्टीज के ऊपर आते हैं, जहाँ पे पहली प्रॉपर्टी जो पढ़ते हैं वो हम पढ़ते हैं विस्कोसिटी। विस्कोसिटी क्या होती है? जैसा बेटा हम कोई हार्ड सरफेस पे चलते हैं तो relative motion between two surfaces को हमने फ्रिक्शन बोला, और यही रिलेटिव मोशन अगर दो लिक्विड लेयर के बीच में हो रहा होगा तो उसे बेटा हम लोग विस्कोसिटी के नाम से जानते हैं। तो हम लोग इस विस्कस फोर्स को कहते हैं that is equivalent to friction, और हमारी वेलोसिटी मूवमेंट के अपोजिट डायरेक्शन में लगती है तो नेगेटिव साइन लगाए। Eta is known as coefficient of viscosity, A बेटा उसका cross sectional area, dv by D T बेटा ये बताता है कि मैं जितने लेयर पे ऊपर जाता जाऊँगा उतनी मेरी वेलोसिटी बढ़ती जाएगी। तो यहाँ से बेटा अगर विस्कोसिटी के यूनिट देखी जाए तो बेटा पॉइस में मेजर करेंगे। इसकी डायमेंशन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप ये मान लीजिए neet एक दो बार नहीं तीन चार बार पूछ चुकी है सिर्फ और सिर्फ विस्कोसिटी की डायमेंशन। यहाँ तक कि जब हम डायमेंशन एनालिसिस को भी पढ़ते हैं वहाँ पे जब हमें नया रिलेशनशिप ड्राइव करना होता है तब भी हमें विस्कोसिटी का फॉर्मूला तीन चार बार इस्तेमाल होता है, क्योंकि neet का बड़ा पसंदीदा टॉपिक रहा है कि स्टोक्स लॉ के फॉर्मूले को ड्राइव करके बताइए, क्योंकि यहाँ पे ईटा आता है तो बेटा इसलिए इसका डायमेंशन हमें पता होना बहुत ज्यादा जरूरी है। नेक्स्ट आ जाते हैं कहाँ पे बेटा कि हमारी विस्कोसिटी की डिपेंडेंसी किन चीजों पे है। Starting with the nature of fluid के वो मटेरियल नेचुरली कैसा एग्जिस्टिंग है। सेकंड उसके बाद आ जाते हैं टेम्परेचर का बहुत मेजर रोल है कि टेम्परेचर अगर कम होगा तो बेटा हमारी विस्कोसिटी बढ़ जाती है, और टेम्परेचर को हम बढ़ाते हैं तो विस्कोसिटी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। अगला आता है बेटा जो हम पढ़ते हैं स्टोक्स लॉ। स्टोक्स लॉ सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेबल है फॉर स्फेरिकल बॉडीज, जो एक लिक्विड में या फिर मैं ये कहूँ एक fluid में फ्लो हो रहा है।
क्योंकि उसका बेटा सरफेस जो रहता है वो राउंड हो जाता है, स्फेरिकल हो जाता है। तो उसके लिए हमारा रिलेशनशिप जो आता है विस्कस फोर्स, चाहे तो बेटा यहाँ पे नेगेटिव भी लगा सकते हैं क्योंकि वो वेलोसिटी के अपोजिट डायरेक्शन में है, तो that is six pi N R V के बराबर होता है। यहीं पे बेटा हम लोग टर्मिनल वेलोसिटी के बारे में पढ़ते हैं कि जब हमारा एक रेन ड्रॉप रहता है वो काफी हाइट से नीचे आता है तो वो किस तरीके से कांस्टेंट वेलोसिटी को अप्रोच कर लेता है, क्योंकि बेटा उस ड्रॉप के ऊपर नीचे तो mg लग रहा होता है पर ऊपर जो है वो फोर्स ऑफ बॉयंसी लग रहा है और दूसरा फोर्स जो रहता है वो विस्कस फोर्स रहता है, और ये दोनों फोर्सेस मिल करके इसको एक बेटा कांस्टेंट वेलोसिटी को अचीव करवा देते हैं, जिसे हम टर्मिनल वेलोसिटी के नाम से जानते हैं। तो टर्मिनल वेलोसिटी का रिलेशनशिप आ जाता है बेटा two by nine R square into G upon eta, that is density of the body minus density of the liquid के बराबर। ठीक है सर। अब इसके बाद बेटा आ जाते हैं हम लोग सरफेस टेंशन की तरफ, जहां पे हम लोग ये जानते हैं कि surface tension is equals to force upon length F by L, और यूनिट होती है हमारी न्यूटन पर मीटर। एक बेटा इसका बड़ा पॉपुलर, अ, सवाल है जहां पे हमने एक बॉल को या फिर एक पिन को रख दिया है, तो पिन की रेडियस कितनी होनी चाहिए या मैक्सिमम रेडियस जो ये लेयर सस्टेन कर पाए, तो उस मैक्सिमम या सबसे बड़ी रेडियस का फॉर्मूला होता है R equals to under root of two T, T is बेटा surface tension divided by rho pi G के बराबर होता है। यहाँ पे बेटा सरफेस टेंशन का एक फॉर्मूला ये होता है जहां पे फोर्स अपॉन लेंथ के टर्म्स में इसको समझाया गया है। सरफेस टेंशन का एक और फॉर्मूला है जहां पे हम सरफेस टेंशन को सरफेस एनर्जी के फॉर्म में पढ़ते हैं, जहां पे हमने ये बोला कि जितना भी वर्क डन है वो स्टोर हो जाएगा एज अ पोटेंशियल एनर्जी, जहां पे हम बोल सकते हैं surface tension is equals to D W by D A, और वहां पे बेटा work done is equals to tension force into change in area के बराबर आ जाता है। यहाँ पे फिर बेटा जैसे ही हम लोग आगे चलते हैं तो यहाँ पे डिफरेंट ड्रॉपेस के केस बनते हैं कि छोटे-छोटे ड्रॉप मिल करके एक बड़ा सा ड्रॉप फॉर्म कर लेते हैं। वहां पे बेटा जो रेडियस का फॉर्मूला आता है that is R equals to N की power one by three into small R, where R is the radius of the bigger drop और स्मॉल आर जो रेडियस है बेटा वो छोटे आर ड्रॉप का है। यहाँ पे अगर कोई पूछे कि कितना वर्क डन हुआ है, that is equals to four pi tension force T R square one की power one by three minus one. और यहीं पे इसको हम लोग जब हीट से रिलेट कर देते हैं तो कई सारा वर्क बेटा, कई सारी एनर्जी का जो लॉस होता है हमारा वो एज अ हीट एनर्जी, जिसकी वजह से टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है। तो delta theta is equals to three T J, जहां पे बेटा जे जो है वो मैकेनिकल इक्विवेलेंट है density into specific heat, one by small R minus one by capital R के बराबर होता है।
इसके बाद बेटा हम लोग अलग अलग एक्सेस प्रेशर के बारे में पढ़ते हैं। दैट स्टार्ट्स फ्रॉम ड्रॉप. तो ड्रॉप का जो एक्सेस प्रेशर होता है that is P inside minus P outer, P inside minus outer is equals to two T by R. Bubble के केस में देखें तो P inside minus P outside करेंगे तो फोर टी बाई आर होता है। वहीं अगर एयर बबल के केस में करेंगे तो डिपेंड करेगा कि हाइट कितनी है, that is P I inside is equals to P naught plus P naught atmospheric pressure, rho g H height है और टू टी बाई आर से हम अपन बेटा ऐड कर देते हैं। क्या इतनी बात आप लोगों को क्लियर है या नहीं? इसके बाद बेटा हम लोग चीजें समझते हैं that is about the common surface. That means जब एक बबल बेटा दूसरे बबल के साथ मिल रहा होगा तो उस इंस्टेंट पे कॉमन सरफेस आता है, जहां पे कॉमन रेडियस जो रहता है वहां पे R equals to R one into R two upon R one plus R two. जो शेप रहेगा वो स्मॉलर वाला जो बबल रहेगा उसका चेंज नहीं होगा क्योंकि उसका एक्सेस प्रेशर ज्यादा रहेगा। बड़े वाले बबल का जो एक्सेस प्रेशर रहेगा वो कम रहेगा, इसलिए वो डिफॉर्म हो रहा होगा। इसके बाद बेटा हम लोग पढ़ते हैं किसके बारे में, कॉन्टेक्ट एंगल के बारे में, जहां पे हम लोग बेटा मिनिस्कस के बारे में जानते हैं कि इन दोनों को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, मिनिस्कस बोलते हैं। जहां पे अगर हम ट्यूब के अंदर देखेंगे, अगर हमारा थीटा की वैल्यू 90 डिग्री से बन, कम बन रही है कॉन्टैक्ट एंगल की, that is measured from the surface, ये जो एंगल थीटा है, ये जो एंगल थीटा है, अगर उसकी वैल्यू बेटा 90 डिग्री से कम होती है तो, तो वो जो लिक्विड रहेगा दैट लिक्विड विल वेट, उस लिक्विड की जो एडहेसिव फोर्स रहेगी वो ज्यादा होगी कंपेयर टू जिस लिक्विड का एंगल जो रहेगा वो 90 डिग्री से ज्यादा होगा, दैट इज नॉन वेटिंग, उसकी कोहेसिव फोर्स जो रहेगी ज्यादा होगी। कोहेसिव फोर्स का ये मतलब है the intermolecular forces between themselves, वो क्या रहती है बेटा, ज्यादा रहती है। एडहेसिव फोर्स का मतलब ये है the force is greater between the molecule and the other surface, वो ज्यादा रहती है, उसे अपन एडहेसिव रहते हैं। इसलिए बेटा जो हमारा वेटिंग रहता है वो एच टू ओ को अगर हम देखेंगे तो 90 डिग्री से कम रहेगा, वहीं मरकरी का जो रहेगा वो 90 डिग्री से ज्यादा होगा। तो इस तरीके से कॉन्टेक्ट एंगल के बेसिस पे हम ये बता सकते हैं कि ये जो लिक्विड है ये हमारा वेटिंग लिक्विड है या नॉन वेटिंग लिक्विड है। और किसी भी लिक्विड के एंगल से हम लोग बता सकते हैं कि अगर 90 डिग्री से ज्यादा है, दैट मींस अगर एक्यूट एंगल है तो वो चीज हमारी वेटिंग हो जाएगी, अगर ऑब्ट्यूज एंगल है तो वो नॉन वेटिंग हो जाएगा। इसके बाद बेटा कैपिलरी एक्शन पढ़ते हैं। कैपिलरी एक्शन के बारे में दैट मींस बेटा कैपिलरी ट्यूब्स रहती है जहां पे हमारा दोनों साइड से ओपन एंडेड रहती हैं, उसे जब हम किसी लिक्विड सरफेस पे डालते हैं तो वहां पे बेटा किसी एच हाइट तक हमारा जो लिक्विड रहता है वो ऊपर पहुंच जाता है, ऊपर भी पहुंच सकता है, नीचे भी पहुंच सकता है। For example in case of mercury वो नीचे आ जाता है सरफेस लेवल से, और H2O के केस में वो ऊपर पहुंच जाएगा। सेम रीजन क्या कि उसकी जो एडहेसिव फोर्स है वो ज्यादा है, तो एडहेसिव फोर्स के कारण वो ऊपर आ जाएगा। अगर कोहेसिव फोर्स ज्यादा है तो वो नीचे आ जाएगा। तो ये जो एच हाइट है जो नीचे या ऊपर आई उसका एक जनरल फॉर्मूला होता है that is equal to two D cos theta divided by rho G R के बराबर है। तो जनरल फॉर्मूला मैंने लिख दिया है बेटा, एंगल के बेसिस पे हम उसको निकाल सकते हैं। So thank you so much बच्चों, मैं उम्मीद करता हूं यहां तक आपको सारी चीजें बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आई होगी। अब अपन इसके बाद अपने नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे, तब तक आप बढ़िया से पढ़ाई करते रहें, मेहनत करते रहें और अपनी जो जंग है डॉक्टर बनने की, हर हालत में उसे हमें पाना है। मेहनत करते रहिए, हम और PW का साथ हमेशा आपके साथ है। नमस्ते, मिलते हैं अपने अगले लेक्चर में। टाटा, बाय बाय, सी या।